प्रिधान मंत्री नरेंदर मोधी जी के बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के नारे को गलत साबित करने वाले नेताओं की फेहरिस्त जो है न दोस्तों लिस्ट जो है वो बहुत लंबी है क्योंकि एक चिजाद एक जितने भी राज्ये बीजे पिशासित राज्ये हैं वहां से ऐसे नेताओं के नाम सामने आ रहे हैं जो कि लड़कियों को लड़की नहीं समझते उनके साथ यौन शोशन करते हैं उनके साथ बलातकार करते हैं क्या किशोरी क्या नावालिक लड़की सब को उसी नजर से देखते हैं और दोबारा एक ऐसा ही मामला सामने आया है जिसने मेरी इस बात को साबित कर दिया है दोस्तों नमस्कार मेरे नमें जैन्ती जा और आप देख रहे हैं दनेशन दोस्तों बलातकारी नेताओं की लिस्ट जो है वो बड़ी लंबी चौड़ी लिस्ट है एक और नेता जी निकल कर सामने आये हैं आपको यकीन कर पाने में कोई मुश्किल नहीं होगी यह जो नेता है इनका नाता भी बीजेपी से ही है यह बीजेपी में उत्तर प्रदेश के दोस्तों विधायक है उत्तर प्रदेश से बीजेपी के विधायक हैं कौन है जरा इस वक्त आपके स्क्रीन स्पर मैं आपको वो खबर दिखा रही हूँ इस खबर के मताबिक BBC की खबर है उत्तर प्रदेश के सोनबद्र जिले की एक अदालत ने भारतिये जनता पार्टी के विधायक के खिलाफ आठ साल पुराने बलातकार के मामले में गिरफतार की का बॉरंट चारी किया है दुद्धी विधानसवा छेत्र से BJP के एमले हैं राम दुलार जिनके उपर बलातकार का आरोप है अब BJP तो कहेंगी कि यह तो राम के दुलारे हैं तो यह तो बलातकारी हो इनई सकते हैं यह तो संसकारी होंगे लेकं असल में क्या दुशकर् बताया यह जा रहा है नावालिक के साथ दुशकर्म किया है सन्भथर के कहले। राहूल मिश्रaj जन्होंने बीजेपे विधाय के खिलाब गिरफतारी का वारंट जारी किया है दोस्तों, और ये जो गिरफतारी का वारेंट है ये जारी कर दिया गया है रामदुलार को कई बार कोट में पेश होने के लिए कहा गया था लेकिन जब वो पेश नहीं हुए कई बार जब उनको समन भेजा गया और उनकी पेशी नहीं हुई उसके बाद कोट ने आदेश दिया है कि MLA र रामदुलार को गिरफतार करके 30 जनवरी को कोट के सामने पेश किया जाए तो गिरफतारी को बोरिंट जो है वो जारी हो चुका है देखें यह जो पूरा मामला है कब सामने आया था या आपको बता देते हैं मियोरफूर छेतर के एक व्यक्ति ने चार नवंबर 2014 को पुलिस में शिकायत दर्ज कराई थी कि रामदुलार ने उनकी बहन को धमका कर उसके साथ कतित तोर पर बलातकार किया था पुलिस ने जाच के बार मामले में चार्च शीट भी दाखिल की थी कई बार कोट ने समन भेजा मगर कारणों का हवाला देकर स्वा सीरियल देखिए सीरियल वाइस कैसे एक के बाद एक जो नेता है जो साफ चवी तथा कतित साफ चवी वाले नेता है वो निकल निकल कर आप सामने आ रहे हैं यह बैठे हुए बीजेपी में विराजमान है बड़ी-बड़ी पोस्ट पर विराजमान है और बीजेपी का इंखला बड़ी से लिस्ट इसलिए बता रही हूं क्योंकि एक नेता तो है नहीं बहुत सारे ऐसे नेता हैं जिनका दिन पर दिन नाम सामने आता जा रहा है हरियाना का मामला अभी भूले तो नहीं होंगे दोस्तों हरियाना में विनेश वोगाड जो कि राश्ट्री खिला अरोप लगाया है और यौन शोषन का अरोप सिर्फ एक लड़की ने नहीं डिगाया है उनका कहना है कई लड़कियों का यौन शोषन अध्यक्ष साहब ने किया है ना सिर्फ अध्यक्ष ने किया है बलकि अध्यक्ष से जो कनेक्टेट कोच होते थे वो भी लड़कियों क महीला खिलाडियों का यौन शोशन करते थे तो आप ये इस बात को समझे एक मामला ठंडा नहीं हुआ था दूसरा मामला भी आ गया सामने और ये जो लिस्ट है ये लंबी होती चली जा रही है हम नहीं निकाल रहे हैं मामले खुद खबर है सामने आ रही है दोस्तों जो बता रही है चीक चीक कर चिला चिला कर बता रही है कि BJP पार्टी जो है उसमें जितने भी नेता हैं वो कितने संसकारी हैं और कितने सुधरे हुए हैं कितनी साफ चवी के नेता हैं कि BJP ने उनको बहुत बड़े बड़े पदों पर विराजमन करवाया हुआ है अब जरा ये जो खबर सामने आ रहे सोनभद्र से इस पर किनके लोगों ने क्या क्या फृतिक्रिया दिये दोस्तों एक के बाद एक मैं आपको उनके ट्वीट्स दिखा देती हूँ सबसे पहले नरेश बालिया ने लिखा कि कोई ऐसा दिन नहीं जिस दिन भाजपा विधायक सांसदों मंत्रियों के रेप के कारणा में बाहर नाए एकदम से गती बनाए रखे हैं नाम बदलकर पार्टी का बलातकारी जनता पार्टी क्यों नहीं रख देते हैं सुबोच सिंग इसके बाद लिखते हैं दोस्तों कि भगवान जी जितने भी बलातकारी रेप माफिया है सब भाजपा से ही क्यों आते हैं रोज रोज इन भाजपा नेताओं के बलातकारी रेप के खबरों से दिन की शुरुआत होती है इनके बाद राकेश रंजन हैं दोस्तों वो क्या लिखते हैं उनका ट्वीट भी इस वक्त आपकी स्क्रीन पर है वो लिखते हैं कि भाजपा में ऐसे नेताओं की कमी न थी तभी मोदी जी ने आगा किया था बेटी बचाओ यानि ऐसे लोगों से ही नेताओं से ही बेटियों को बचाने की जरूरत है ये बात सुप्रिया शिनेद भी कह चुकी है अपने बयान में अलावा दोस्तों तब्रेज आलम सिद्की है वो लिखते हैं गजब है भाजपा भी अभी एक सांसत का मामला थंडा भी नहीं हुआ था तब तलक दूसरा रेपारोपी विधायक मिल गया भाजपा एक लौती पार्टी है जहां हर दूसरा तीसरा कारिकरता रेपारोपी मिल जाता है मुझे की बात तो यह है कि पूरे पार्टी के महिला इस बात पर चुप रहती है सही बात है दोस्तों आप देख लिए मंबाल विकास मंत्री स्मृती राजी जी की तो बोली नहीं फूटती है ना इन मामलों में अलावा मैशासूर नाम के यूजर ने लिखा कि बचाने का काम करना है शायद सरकार इन पर भी गाज किरा दे अब देश कुमार गुपता है वो लिखते हैं संस्कारी पार्टी के एक और सदाचारी माननी है अमरत काल में बेटी बचाओ कारिकरम बेहत सफर है और बड़ी तेजी से सर्व श्रेष्ठ काल की और यह अग्रस मंत्री शानवाज उसेन पर भी बलातकार का आरोप लगा हुआ है इससे जोड़ी खबर में आपको इससे पहले दिखा चुकी हूँ 2018 में मामला सामने आया था हाई कोट गए हाई कोट से राहत नहीं मली फिर सुप्रीम कोट गए तो सुप्रीम कोट से भी राहत नहीं मली सुप्रीम कोट ने कहा है हाई कोट में जो आपको फैसला सुनाया गया है अगर आप सही होंगे तो आप बच्छी जाएंगे गलत एक मामला और सामने आया था दोस्तो हाली में मध्यप्रिदेश के बैतूल से सामने आया था उस मामले में क्या हुआ था कि भाजपा निता रमेश गुलाने की गाड़ी में आग लगा दी गई थी क्योंकि जो ग्रामीन है वो एक मामले को लेकर बहुत जादा गुस्से में थे और वो जो मामला था वो मामला बारा साल की बच्ची के साथ बलातकार का मामला था ये खबर मैंने आप तक पहुँचाई थी दोबारा जिक्र कर रही हूँ ताकि आपको बता पाऊं कि फिहरिस्त कितनी लंबी है देखें दोस्तों अगर इस खबर के मैं बात करूँ तो गाउवालों ने इस खबर के बाद तोड़ फोड़ की थी रमेश गुलाने के घर में जिस बच्ची के साथ बलातकार हुआ था उसने देनिक भासकर को क्या बताया इस वक्त आपकी स्क्रीज पर वो खबर है वो कहती है बच्ची कि मैं घर के बाहर खेल रही थी साथ में मेरी सहिली थी वो बच्ची महज 12 साल किया आपकी जानकारी के लिए बता दू उसने कहा कि आटा अंकल ने मुझे आवाज दी जो कि भाजपा नेता है उसने कहा कि घर आ तो मैं उनके घर चली गई घर में कोई नहीं था वो अकेले थे सहेली को उसके अम्मी ने बुलाया तो वो अपने घर चली गई इसके बाद मुझे उसने बिस्तर पर लेखने को कहा उन्होंने गलत काम किया घर पर किसी को भी बताने से मना किया बच्ची ने कहा वो मुझे कभी 200 रुपे देते थे कभी 300 रुपे देते थे कहते थे इस काम का किसी को मत बताना जब बुलाओं तब आ जाना ये मामला है अंकिता भंडारी का मामला याद होगा उतराखंड का आपको उसमें भी बीजेपी नेतका संदाम सामने आया है तो कुल मिलाकर ऐसे घटिया मानसिक्ता के लोग ओची मानसिक्ता के लोग नीच मान सबके सब और कितने जद्याद कि बहिलों थोक हिलारी चोंड करती है उनको नहीं चोंड साधी आप देख सकते हैं इक सोनभदर से क्या मामला सांदा है तो ये जो तमाम मामले हैं दूस्तों ये पारिभाषा बताल 8 या महारा पर आपके राय क्या है कमेंट करके जरूर बताईएगा विडियो अगर आपकोई पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूले फिर मुलाकात हो गया आक से किसी ऐसी ही खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार